रिप्लिकेशन ऑफ़ डीएनए कब कब होता है? सेल डिवीज़न सेल डिवीज़न में सबसे पहले इंटरफेज स्टेज आती है। इंटरफेज ज्वाइन करो बेटा। हाँ तो ये आपके सेल डिवीज़न की जो इंटरफेज स्टेज आती है, इंटरफेज स्टेज में आपके जी वन एस और जी टू स्टेज आती हैं। तो जो डीएनए का रिप्लिकेशन है, ये एस फ़ेज़ में कंप्लीट होता है। डीएनए का रिप्लिकेशन कब होता है? एस फ़ेज़ में होता है आपके यूकैरियोटिक सेल में डीएनए का रिप्लिकेशन एस फ़ेज़ में होता है आपके, ठीक है? अब देखिए, मैंने आपको बताया था कि डीएनए के पॉलीमराइजेशन के लिए डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम यूज़ होता है। तो ये डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, मेन चीज़ आपको बता दें, इसमें हाई डिग्री एक्यूरेसी रहती है, ये कैटलिस्ट का काम करता है। डीएनए पॉलीमरेज जो एंजाइम है, ये आपके डीएनए के टेम्पलेट के लिए कैटलिस्ट का काम करता है और ये जो रॉ मटेरियल है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड, इन रॉ मटेरियल को डीएनए के टेम्पलेट पे जोड़ता है, ठीक है? और इसमें हाई डिग्री एक्यूरेसी रहती है, तो ये डीएनए पॉलीमरेज ही आपके पॉलीमराइजेशन का काम करता है। तो यहाँ पे आपके कंप्लीट हुआ डीएनए का रिप्लिकेशन एंड डीएनए। अब आ जाइए, आप चलते हैं दूसरा न्यूक्लिक एसिड आरएनए। आप, हमने आपको बताया था सेल में दो न्यूक्लिक एसिड पाए जाते हैं, एक था डीएनए और दूसरा है आरएनए। तो डीएनए आप लोग ने पढ़ लिया, जो आपने एक्सपेरिमेंटली ये भी प्रूफ कर लिया कि डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल का काम करता है। दूसरी चीज, इसका वॉटसन एंड क्रिक मॉडल पढ़ा, फिर इसका आपने रिप्लिकेशन भी पढ़ लिया। अब चलेंगे हमारा <clears throat> जो दूसरा न्यूक्लिक एसिड है वो है हमारा आरएनए, मतलब राइबो न्यूक्लिक एसिड। आरएनए का पूरा नाम क्या है? राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक। ये भी आपके पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का बना है। किसका बना है?
न्यूक्लियोटाइड चेन। डीएनए में दो चेन थी, डबल स्टैंडर्ड था। आरएनए में सिंगल चेन है, मतलब ये सिंगल स्ट्रैंडेड है। आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड है, एक ही पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का बना होता है। ठीक, अब देखिए आरएनए के न्यूक्लियोटाइड में क्या-क्या पाया जाता है। आरएनए के न्यूक्लियोटाइड में तीन यूनिट हैं, पेंटोज शुगर, पेंटोज शुगर कौन सी? राइबोज पेंटोज शुगर। जबकि डीएनए में डीऑक्सीराइबोज पेंटोज शुगर थी, आरएनए में है राइबोज पेंटोज शुगर। क्लियर? फिर है नाइट्रोजन बेस, कौन कौन से? Adenine, guanine, cytosine and uracil. जबकि डीएनए में एडेनिन, ग्वानिन, थाइमीन और साइटोसिन था। हम आपको यहीं पे डिफरेंस भी बता रहे हैं डीएनए और आरएनए के बीच। आरएनए में थाइमीन की जगह यूरेसिल है, ठीक है। तो आरएनए में कौन से नाइट्रोजन बेस है? Adenine, guanine, cytosine and uracil. जबकि डीएनए में यूरेसिल की जगह क्या होता है? थाइमीन, ठीक। फिर तीसरा है आपके फॉस्फेट ग्रुप, H three P O four, ये आप पढ़ चुके हैं फॉस्फेट ग्रुप। तो ये तीनों मिलके एक न्यूक्लियोटाइड बनाएँगे और बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड जब आपस में जुड़ेंगे तो जो लंबी चेन बनाएँगे वो क्या होगी हमारी आरएनए, क्योंकि आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड होता है जबकि डीएनए डबल स्ट्रैंडेड है। क्लियर? आरएनए का मेन फंक्शन है प्रोटीन की सिंथेसिस में पार्टिसिपेट करना, प्रोटीन की सिंथेसिस करना, जबकि डीएनए जेनेटिक मटेरियल का काम करता है और आरएनए का मेन काम है प्रोटीन की सिंथेसिस करना। सेल में जो प्रोटीन बननी है उसकी इंफॉर्मेशन आरएनए ही लाएगा। कहाँ से? न्यूक्लियस से। भाई देखिए, हम आपको बता दें, ये सेल है, सेल में ये न्यूक्लियस है और ये है प्रोटीन फैक्ट्री राइबोसोम।
राइबोसोम को हम प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं, क्योंकि राइबोसोम के अंदर ही प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। क्लियर? और जो प्रोटीन बननी है वो बनेगी राइबोसोम में, लेकिन उसकी बनने के लिए इंफॉर्मेशन कहाँ से आएगी? डीएनए के पास से। डीएनए अपनी इंफॉर्मेशन देगा कि ये प्रोटीन बननी है, तो वो डीएनए कहाँ पे है आपके? न्यूक्लियस के अंदर, क्रोमोसोम पे। डीएनए न्यूक्लियस के अंदर है, क्रोमोसोम पे। भाई न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम होते हैं, क्रोमोसोम पे जीन होते हैं, और ये जीन किसके बने हैं? डीएनए के। क्लियर? तो ये कौन सी प्रोटीन बननी है उसके लिए अलग-अलग जीन होंगे, मतलब डीएनए। और ये डीएनए अपनी इंफॉर्मेशन न्यूक्लियस के बाहर भेजेंगे तभी प्रोटीन की सिंथेसिस होगी। तो कौन सी प्रोटीन बननी है उसकी इंफॉर्मेशन किसके पास से आएगी? डीएनए के पास से। क्लियर? तो इस तरीके से राइबोसोम का, वो सॉरी आरएनए का मेन फंक्शन है प्रोटीन की सिंथेसिस करना। लेकिन हमने आपको बताया था कुछ वायरस हैं जिसमें आरएनए जेनेटिक मटेरियल का काम करता है, जैसे tobacco mosaic virus, AIDS virus, आपके tobacco mosaic virus, AIDS virus, corona virus, तो ये आपने पढ़े थे। इनमें और भी हैं जिनमें आरएनए जेनेटिक मटेरियल का काम करता है, लेकिन सभी लिविंग बीइंग्स में जेनेटिक मटेरियल का काम कौन करता है? डीएनए। लेकिन कुछ वायरस में आरएनए। तो वायरस तो लिविंग बीइंग्स में आते ही नहीं है। It is a connective link between living and non living. Clear? तो वायरस, कुछ वायरस में ही आरएनए जेनेटिक मटेरियल का काम करता है, लेकिन सभी लिविंग बीइंग्स में आरएनए का मेन फंक्शन क्या है? प्रोटीन की सिंथेसिस करना। अब आइए चलते हैं आरएनए के टाइप्स। देखिए आरएनए आपके थ्री टाइप्स के होते हैं। आरएनए थ्री टाइप्स के हैं। पहला है mRNA, मतलब मैसेंजर आरएनए, मैसेंजर आरएनए। दूसरा है टीआरएनए, मतलब ट्रांसफर आरएनए, ट्रांसफर आरएनए। तीसरा है आरआरएनए, मतलब राइबोसोमल आरएनए।
राइबोसोमल आरएनए। अब देखिए इनके काम क्या है। सबसे पहली चीज, ये हमारी सेल है। सेल के अंदर ये है हमारा न्यूक्लियस जिसमें क्रोमोसोम्स हैं और क्रोमोसोम्स पे कौन है? जीन अटैच है। ये जीन है। जीन किसके बने हैं? डीएनए के। और साइटोप्लाज्म सेल में है आपके ये प्रोटीन फैक्ट्री राइबोसोम, जहाँ पे प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। अब देखिए, अगर आपने पढ़ा हो, प्रोटीन आपके अमीनो एसिड से मिलके बनते हैं। किससे मिलके? Amino acid. और दो अमीनो एसिड आपस में पेप्टाइड, पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़े हैं। दो अमीनो एसिड आपस में पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़ते हैं। तो जब बहुत सारे अमीनो एसिड जुड़ेंगे तो बहुत सारे पेप्टाइड बॉन्ड बनेंगे। इसीलिए इस पूरी चेन को कहते हैं पॉलीपेप्टाइड चेन। मतलब प्रोटीन आपके अमीनो एसिड से मिलके बनी है, तो प्रोटीन का रॉ मटेरियल क्या है? Amino acid. दो अमीनो एसिड आपस में पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़े हैं, तो जब बहुत सारे अमीनो एसिड जुड़ेंगे तो बहुत सारे पेप्टाइड बॉन्ड बनेंगे, इसीलिए इसको बोलेंगे पॉलीपेप्टाइड चेन। अब डिपेंड करता है कि प्रोटीन एक पॉलीपेप्टाइड चेन की बनी है कि दो की, कि तीन की, कि चार की या ज्यादा की। कौन सी प्रोटीन में कितनी पॉलीपेप्टाइड चेन है ये डिपेंड करता है। और एक पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन एक जीन के पास होती है। एक जीन मतलब एक डीएनए के पास एक पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन होती है। अब ये इंफॉर्मेशन कहाँ है? न्यूक्लियस के अंदर। तो जब ये इंफॉर्मेशन न्यूक्लियस के बाहर आएगी तभी तो प्रोटीन की सिंथेसिस होगी ना। तो ये न्यूक्लियस के बाहर इंफॉर्मेशन कौन लाता है? वो लाता है हमारा mRNA, मैसेंजर आरएनए, जो आपके न्यूक्लियस के बाहर इंफॉर्मेशन लाता है। तो इस तरीके से डीएनए से सबसे पहले बनता है mRNA by the process of transcription.
ये ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा डीएनए से mRNA बनेगा। ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा डीएनए से mRNA बनता है, ठीक है। तो ये आपके डीएनए से जो mRNA बन रहा है, मतलब डीएनए के पास जो कोड वर्ड के फॉर्म में इंफॉर्मेशन है वो mRNA के पास आ जाएगी। डीएनए से mRNA का बनने का मतलब है डीएनए के पास जो कोड वर्ड के फॉर्म में इंफॉर्मेशन है वो किसके पास आ गई? mRNA के पास। और ये कौन से प्रोसेस से आएगी? ट्रांसक्रिप्शन। डीएनए से mRNA का बनना ट्रांसक्रिप्शन कहलाएगा। क्लियर? तो इसलिए mRNA का काम है जीन से इंफॉर्मेशन मैसेज लेके बाहर आना, इसीलिए इसे मैसेंजर आरएनए कहते हैं। क्लियर? तो डीएनए से mRNA बनेगा, मैसेंजर आरएनए बनेगा, जो डीएनए की इंफॉर्मेशन लेके न्यूक्लियस के बाहर आएगा। और ये कौन से प्रोसेस से बनता है? ट्रांसक्रिप्शन। क्लियर? तो ये आपके ट्रांसक्रिप्शन से mRNA बनता है। ये mRNA टोटल आरएनए का 10% पाया जाता है। जैकब और मोनाड ने इसका नाम दिया था mRNA। mRNA नाम किसने दिया? जैकब एंड मोनाड साइंटिस्ट ने। और उन्होंने बताया कि ये टोटल आरएनए का 10% आरएनए mRNA ही होता है। क्लियर? अब देखिए <clears throat> mRNA के पास एक हेड होता है, तो ये चेन और ये टेल होती है। इसके पास हेड है और ये टेल है। अब इसके पास ये इंफॉर्मेशन है, कोड वर्ड के फॉर्म में इंफॉर्मेशन रहती है। अगर एक mRNA के पास एक पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन है, अगर mRNA के पास वन पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन है, अगर mRNA के पास वन पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन है, तो उस mRNA को कहेंगे मोनोसिस्ट्रॉनिक। क्या बोलेंगे? मोनोसिस्ट्रॉनिक, क्योंकि एक पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन कहलाती है सिस्ट्रॉन।
सिस्ट्रॉन हमने किसे कहा है? एक पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन सिस्ट्रॉन कहलाएगी। ठीक है? अगर mRNA के पास एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन है तो उसे बोलेंगे मोनोसिस्ट्रॉनिक। क्लियर? तो यूकैरियोटिक सेल में, यूकैरियोटिक सेल में जो mRNA बनते हैं वो मोनोसिस्ट्रॉनिक ही होते हैं। यूकैरियोटिक सेल में जो mRNA बनते हैं वो मोनोसिस्ट्रॉनिक ही होते हैं। लेकिन अगर एक mRNA के पास बहुत सारी कई पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन है, एक पॉलीपेप्टाइड चेन ये है, दूसरी ये है, तीसरी ये है, चौथी ये है, तो कई पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन है, तो उसे बोलेंगे हम पॉलीसिस्ट्रॉनिक। पॉलीसिस्ट्रॉनिक। अगर एक mRNA के पास एक पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन है तो मोनोसिस्ट्रॉनिक, और कई पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन है तो पॉलीसिस्ट्रॉनिक। यूकैरियोटिक सेल में जो mRNA बनते हैं वो मोनोसिस्ट्रॉनिक होते हैं, लेकिन प्रोकैरियोटिक चेन में जो mRNA बनते हैं वो जनरली पॉलीसिस्ट्रॉनिक होते हैं, क्योंकि उनके पास कई पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन होती है। क्लियर? तो ये है हमारा mRNA जिसमें आपके एक पॉलीपेप्टाइड चेन की इंफॉर्मेशन होती है। मोनोसिस्ट्रॉनिक के पास एक होगी और पॉलीसिस्ट्रॉनिक के पास कई होगी। और यूकैरियोटिक सेल में जो mRNA है वो मोनोसिस्ट्रॉनिक है, और प्रोकैरियोटिक सेल में जो mRNA होते हैं जनरली पॉलीसिस्ट्रॉनिक होते हैं। क्लियर? ये आगे आप लोग।